नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Microsoft Excel में लोन कैलकुलेशन करना, यानी कि किसी भी लोन का हम EMI और Interest कैसे निकालते हैं। यदि आप किसी बैंकिंग सेक्टर में काम करते हो या फिर फाइनेंस कंपनी में काम करते हो या फिर आप करने की सोच रहे हो तो आपको ये लोन कैलकुलेशन आना बहुत ही जरूरी है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इसको सीखेंगे। तो यहाँ पर है हमारे सामने प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि loan amount, दो लाख का लोन है, इसका Interest रेट है टेन परसेंट एंड इसका जो लोन पीरियड है वो है ट्वेंटी फोर मंथ। अब यहाँ पर अगर हम इसका EMI देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे, तो इससे पहले हमको ये समझ लेना है कि यहाँ पर जो रेट है ये एनुअल रेट है, ये मंथली रेट नहीं है। यहाँ पर हम कुछ इस तरह से इसको समझ सकते हैं कि यहाँ पर हमको टेन को डिवाइड करना है ट्वेल्व से, तो एक महीने का Interest रेट है वो यहाँ पर देख सकते हो ज़ीरो पॉइंट एट थ्री परसेंट। जब हम फंक्शन यूज करेंगे तो कुछ इस तरह से इसको उस, उसमें हम लिखेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको हटा देता हूँ। यहाँ पर हम दोस्तों यूज करने वाले हैं चार फंक्शंस का, PMT यानी कि पेमेंट, जब हम EMI निकालेंगे तो PMT का यूज करेंगे, एंड PPMT का मतलब प्रिंसिपल पेमेंट, IPMT का मतलब Interest पेमेंट और पीवी का मतलब प्रिंसिपल वैल्यू, यानी कि जब हम जब हम प्रिंसिपल निकालेंगे तो हमें PV function का यूज करना है। तो चलिए एक एक को सीखते हैं बहुत आसान तरीके से। तो यहाँ पर मैं जो मंथ है सभी को यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ, एक दो, और इसको मैं कुछ इस तरह से सेलेक्ट करूंगा और चौबीस महीने तक इसको मैं ड्रैग कर लेता हूँ। यहाँ से नीचे कॉर्नर पे पकड़ूंगा और नीचे चौबीस महीने तक इस तरह से छोड़ देता हूँ, तो ये ऑटोमेटिक टाइप हो जाएंगे। इसके बाद आता है यहाँ पर आउटस्टैंडिंग। तो देखिए आउटस्टैंडिंग का मतलब है जब हम एक एक महीने का इंस्टॉलमेंट पे करते हुए जाएंगे तो ये जो आउटस्टैंडिंग है ये घटता ही चला जाएगा, मतलब जो अमाउंट यहाँ पे आएगा वो यहाँ पे कम होता चला जाएगा हर महीने। तो अभी जो आउटस्टैंडिंग यानी कि बकाया धन, आउटस्टैंडिंग का मतलब है बकाया धन कितना है अभी दो लाख रुपए है, क्योंकि अभी हमने एक भी इंस्टॉलमेंट पे नहीं किया है। तो सिंपल यहाँ पर हम दो लाख रुपए टाइप करेंगे, यानी कि मैं कुछ इस तरह से इसको टाइप करूंगा, इक्वल लगाने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट, इसको सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दूंगा। तो जो भी अमाउंट यहाँ पर आएगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको तीन लाख करता हूँ तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज होगा, इसलिए मैंने ये थोड़ा सा फंक्शन का यूज किया था। समझ में आया? तो अब यहाँ पर हम निकालेंगे पहले महीने का प्रिंसिपल अमाउंट। प्रिंसिपल अमाउंट क्या है, तो चलिए यहाँ पर हम यूज करेंगे PPMT function. यहाँ पर मैं इक्वल लगाऊंगा, PPMT टाइप करूंगा और यहाँ पे मैं टैब प्रेस कर दूंगा, या फिर मैं यहाँ पर ये जो टर्कवाइज कलर में दिखाई दे रहा है इस पे यहाँ पे हम डबल क्लिक कर देंगे तो भी ये इस तरह से ब्रैकेट स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर नीचे दिया गया है इस फंक्शन का सिंटैक्स, हमें इस सिंटैक्स के अकॉर्डिंग काम करना है। ये जो जो हमें पूछता है हमें वही इसमें मेंशन करना है। सबसे पहला इसका आर्ग्यूमेंट है वो है रेट। ये पूछ रहा है रेट क्या है, तो हमें रेट इसको सेलेक्ट करना है और इसको हमें डिवाइड करना है ट्वेल्व से। मैंने आपको बताया था ये बारह महीने का है, हमें एक महीने का ही यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट चाहिए, तो हम यहाँ पर इसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, डिवाइड बाई ट्वेल्व और यहाँ पे कॉमा लगा देंगे।
अगला इसका आर्ग्यूमेंट है वो है पर। पर का मतलब है आपको किस महीने का प्रिंसिपल अमाउंट चाहिए। हमें पहले महीने का प्रिंसिपल अमाउंट चाहिए तो हमें यहाँ पर इसको सेलेक्ट करना है। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया, बी सिक्स इसकी जो लोकेशन है वो ऑटोमेटिक आ चुकी है। यहाँ पर मैं कॉमा लगा देता हूँ। नेक्स्ट इसका आर्ग्यूमेंट वो है एन पर, यानी कि नंबर ऑफ पर मंथ, यानी कि आप जो लोन ले रहे हो वो कितने दिनों के लिए ले रहे हो, तो वो हम यहाँ पर 24 मंथ के लिए ले रहे हैं, तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, कॉमा लगा दूंगा। लास्ट आर्ग्यूमेंट है वो है पीवी। पीवी का मतलब है प्रिंसिपल वैल्यू, कितना लोन आप ले रहे हो। हम ये 2 लाख रुपए का ले रहे हैं, इसको मैं सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पर मैं इसको ब्रैकेट से क्लोज कर दूंगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें ये जो प्रिंसिपल वैल्यू है इसके यहाँ पर आगे हमें लगाना है माइनस। माइनस अगर हम यहाँ नहीं लगाएंगे माइनस में ही आएगा। इंटर करता हूँ मैं, अभी देख सकते हो आप ये जो प्रिंसिपल वैल्यू है ये यहाँ पर माइनस में आई है। ये इसलिए आई है क्योंकि हमने वहाँ पर माइनस नहीं लगाया था। यहाँ पर मैं माइनस लगा देता हूँ प्रिंसिपल वैल्यू के सामने, ये मैंने माइनस लगाया और मैं अब इंटर प्रेस करूंगा तो ये यहाँ पर प्लस में आया है। तो हमने मैथ में पढ़ा था कि माइनस को माइनस से जब मल्टीपल करते हैं तो प्लस आता है, उसी तरह से यहाँ पर भी ये काम करता है, ठीक है। इसके बाद हम पहले महीने का Interest निकालेंगे, तो उसके लिए हम यूज करेंगे IPMT function. IPMT function use करने के लिए हम इक्वल लगाएंगे, IPMT टाइप किया और टैब प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट आर्ग्यूमेंट रेट, रेट दे देना है, डिवाइड 12 कॉमा। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट वो है पर, किस महीने का आपको Interest चाहिए, तो हमें इस महीने का Interest रेट चाहिए। मैंने इसको इस तरह सेलेक्ट किया एंड यहाँ पर लगा देता हूँ मैं कॉमा। नेक्स्ट यहाँ पर आर्ग्यूमेंट है एन पर। एन पर का मतलब कितने दिनों के लिए आप लोन ले रहे हो, नंबर ऑफ पर मंथ, तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करूंगा और कॉमा लगाऊंगा। अगला यहाँ पर है पीवी। पीवी का मतलब प्रिंसिपल वैल्यू, तो प्रिंसिपल वैल्यू ये है। इससे पहले हम यहाँ पर माइनस लगाएंगे और यहाँ पर लास्ट में इसको ब्रैकेट से क्लोज कर देंगे कुछ इस तरह, एंड यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे तो ये इसका पहले महीने का Interest आ गया और ये इसका पहले महीने का प्रिंसिपल है। अब दोनों का अगर हम सम करेंगे तो यहाँ पर आ जाता है EMI, लेकिन EMI निकालने के लिए अलग से Excel ने उसके लिए अलग से फंक्शन दे रखा है। तो यहाँ पर हम PMT फंक्शन का यूज करेंगे, इक्वल लगाएंगे PMT टैब एंड यहाँ पर रेट क्या है वो हम सेलेक्ट करेंगे, डिवाइड 12 कॉमा, यहाँ पर आता है एन पर कितने दिनों के लिए लोन ले रहे हो। इसके बाद है यहाँ पर PV principal value. Principal value क्या है उसको हम यहाँ पर माइनस लगा करके सेलेक्ट कर लेंगे और ब्रैकेट क्लोज एंड इंटर। तो ये माइनस है ना, ये आपको हर बार लगाना ही पड़ेगा। इंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पर EMI हमारा एक महीने का EMI ये है, आप देख सकते हो। तो ये हमारा एक महीने का EMI आया है, इसका ब्याज और इसका प्रिंसिपल कुछ इस तरह से बना है। अब यहाँ पर हम हर महीने का निकालेंगे तो उसके लिए सिंपल कुछ नहीं करना है, बस ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है, तो इसका जो वैल्यू है ना वो आ जाएगा। बट अभी ये वैल्यू नहीं आएगा। जैसे कि हमने इसमें ये जो फंक्शन यूज किया था उसी तरह से अगर हम इस सेल में करेंगे तो ये हमने जो वैल्यू दी थी इसमें डी थ्री, ई थ्री और सी थ्री, यानी कि सी थ्री, डी थ्री और ई थ्री, ये हमें हर सेल में यही वैल्यू चाहिए। हमें सिर्फ चेंज करना है तो सिर्फ बी सिक्स वाली सेल को चेंज करना है, ये हमें चेंजेबल चाहिए, ये हमें हर सेल में फिक्स चाहिए। लेकिन जब हम यहाँ पर इसको ड्रैग करेंगे कुछ इस तरह से तो यहाँ पर एरर आ जाता है। तो अब मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ किसी भी सेल में, देखिए इसमें डी फाइव आया है, ई फाइव, सी फाइव। उसी तरह से मैं इसमें देखता हूँ तो यहाँ पर D four, E four, C four. यहाँ पर देखता हूँ तो यहाँ पर देखिए ये D eight, E eight, C eight. तो हमें यहाँ पर सिर्फ यही सेल चाहिए, हर सेल में जब फंक्शन यूज करेंगे तो हमें ये तीनों सेल फिक्स चाहिए। तो इसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और ये जो डी थ्री, ई थ्री और सी थ्री, इनको हमें फिक्स करना पड़ेगा, लॉक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसे सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद यहाँ पर मैं एफ फोर प्रेस करूँगा, कीबोर्ड में एफ फोर प्रेस कर दूंगा तो ये दोनों तरफ जो डॉलर है उसका सिंबल आ जाता है। तो इसका मतलब है ये फिक्स हो चुकी हैं, ये अब चेंज नहीं होंगी। जैसे इसमें नीचे चेंज होती जा रही थी ना, इस तरह से ये चेंज अब नहीं होगी। तो मैं इसको सेलेक्ट करूंगा ई थ्री को और यहाँ पर सी थ्री को। अब हमने यहाँ पर बी सिक्स है इसको फिक्स नहीं किया है क्योंकि हमने बी क्योंकि हमें बी सिक्स है वो चेंजेबल चाहिए हर सेल में। तो मैं यहाँ पर इंटर प्रेस करूँगा और अब यहाँ पर मैं डबल क्लिक करूँगा कॉर्नर पर या फिर ड्रैग करता हूँ इस तरह से, तो ये एकदम करेक्ट वैल्यू यहाँ पे हमारी आ जाती है। अब उसी तरह से हमको इनमें भी फिक्स करना पड़ेगा। अगर इनमें हम फिक्स नहीं करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से वैल्यू आ रही है। सिंपल यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर इनको हम एफ फोर प्रेस करेंगे और इनको लॉक कर देंगे कुछ ऐसे। देखिए मतलब तीनों वैल्यू है ये फिक्स रखनी, सी थ्री, डी थ्री और ई थ्री। ठीक है, एंटर करेंगे एंड यहाँ पर हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे या फिर यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे हम, तो नीचे तक का जो वैल्यू है वो कुछ इस तरह से आ जाएगा चौबीस महीने तक का। ठीक है, ये हमारा Interest है, हर महीने का Interest कितना आ रहा है, हर महीने का प्रिंसिपल कितना आ रहा है, वो हम यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर आया है। ठीक है, उसी तरह से हम यहाँ पर EMI भी यूज करेंगे, उसी तरह से हम हर महीने की EMI भी निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, डबल क्लिक करूँगा और यहाँ पर डी थ्री को एफ फोर प्रेस करके लॉक करूंगा और यहाँ पर ई थ्री को भी लॉक कर देता हूँ, यानी फिक्स कर देता हूँ, और सी थ्री को भी फिक्स कर देता हूँ। इंटर और यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे तो ये हमारी EMI आ गई। ये हर महीने का प्रिंसिपल और Interest है। तो ये आपको समझ में आया। अब यहाँ पे समझ लेते हैं थोड़ा सा आउटस्टैंडिंग के बारे में। तो देखिए यहाँ पर जो हम लोन लेते हैं बैंक से, उसमें कुछ इस तरह से होता है। जैसे हमने लोन लिया दो लाख का, इसमें से हमने एक इंस्टॉलमेंट यहाँ पर हमने बानवे सौ अट्ठाईस रुपये की पे कर दी। तो इसमें से जो हमने प्रिंसिपल भरा था, जैसे पचहत्तर सौ बासठ रुपये का प्रिंसिपल हमने जमा करा दिया, तो दूसरे महीने में जब हम इंस्टॉलमेंट पे करेंगे तो हमें इस वाले अमाउंट का जो Interest है वो पे नहीं करना है, क्योंकि हमने पहले महीने में ही इस अमाउंट का Interest पे कर दिया था। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो लाख में से इसको घटा देंगे। तो जैसे बराबर लगाऊंगा, इसको सेलेक्ट करूंगा, माइनस लगाऊंगा और इसको सेलेक्ट करके इंटर प्रेस करूंगा। तो यहाँ पर कितना अमाउंट बचाया, एक लाख बानवे हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये, क्योंकि ये हमने पे कर दिया, अब ये बच गया।
उसी तरह से यहाँ पर ये जो अमाउंट है ये घटता चला जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से लास्ट में ये यहाँ पर इक्यानवे सौ बावन दशमलव सात एक रह जाता है। तो इसका ब्याज यहाँ पर ये बना है, टोटल जो इंस्टॉलमेंट है वो ये आई है। ये सभी जो EMI होती है वो बराबर होती है। बाकी यहाँ पर देखिए ये आउटस्टैंडिंग यहाँ पर घटती जा रही है एंड यहाँ पर ये है प्रिंसिपल जो कि ये बढ़ता हुआ जा रहा है एंड ये है Interest, ये यहाँ पर कम होता जा रहा है। ये कम इसलिए हो रहा है क्योंकि ये हमारी जो आउटस्टैंडिंग है यहाँ पर कम होती जा रही है, तो यहाँ पर ब्याज भी, हाँ, तो ये आपको समझ में आया होगा। इस तरह से जो हम बैंक से लोन लेते हैं उसका कैलकुलेशन कुछ इस तरह से होता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इसका पूरा कैलकुलेशन कर लिया है। यदि हम यहाँ पर चेंज करते हैं पीरियड को या फिर Interest रेट को या फिर प्रिंसिपल अमाउंट को, तो इसमें ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि यहाँ पर हम चाहते हैं कि इसको तीन साल के लिए लिया जाए, तो हम यहाँ पर थर्टी सिक्स टाइप करेंगे, इंटर करेंगे, ऑटोमेटिकली ये जो अमाउंट है ना वो चेंज हो गया, इसका पूरा का पूरा चेंज हो गया। मतलब कहीं भी आप चेंज कर लीजिए, यहाँ पर मैं टेन परसेंट की जगह इसको नाइन परसेंट करता हूँ तो ऑटोमेटिक यहाँ पर चेंज आपको दिखाई देगा, चेंजेज हो जाएगा। प्रिंसिपल को मैं ऐसे चेंज करता हूँ पाँच लाख के लिए, इस तरह से देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये चेंजेज आपको देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैं एक लाख कर देता हूँ, ओ दस लाख हो गया। तो इस तरह से दोस्तों ये ऑटोमेटिक चेंज हो जाता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा किस तरह से हम ये जो loan amount है इसको निकालते हैं। देखिए यहाँ पर छत्तीस महीने के लिए लिया था, तो यहाँ पर देखिए इस ये हम यहाँ पर जो महीने हैं वो और भी यहाँ पे हमें टाइप करने पड़ेंगे। तो उसके लिए सिंपल यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पर हमें इसको इस तरह से ड्रैग करना पड़ेगा तीस। अब यहाँ पर हम इस तरह ड्रैग करेंगे, डबल क्लिक करेंगे यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ये ऑटोमेटिकली काउंट कर लेता है। दोस्तों यहाँ पर मैं टाइप करूँगा T O T A L total and यहाँ पर मैं सम फंक्शन यूज करूँगा, S U M tab press करके सबसे ऊपर आऊँगा, यहाँ पर मैं कर्सर को रखूँगा एंड कंट्रोल शिफ्ट और डाउन, ये पूरा इसमें सेलेक्ट हो गया और शिफ्ट के साथ में ब्रैकेट क्लोज इंटर, तो ये एक लाख रुपए इसका अमाउंट आ गया। एंड यहाँ पर S U M tab press करूँगा, सबसे ऊपर आऊँगा, यहाँ पर ये एक लाख का लोन है ना, इसलिए वो एक लाख आया था वहाँ पे। तो यहाँ पर कर्सर रखा, कंट्रोल शिफ्ट डाउन, शिफ्ट के साथ में ब्रैकेट क्लोज इंटर, ये इसका जो हमारा ब्याज बना है ना एक लाख रुपए का, वो ये बना है। इसके बाद यहाँ पर मैं यही फंक्शन यूज करूँगा या फिर यहाँ पर मैं नॉर्मल इस तरह सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर ऑटो सम पे जाऊँगा, टोटल होकर इस तरह से आ जाता है। तो आप यहाँ पर समझ सकते हो, यहाँ पर मैं इसको इस तरह से मतलब फ्रीज कर लेता हूँ, फ्रीज एंड पेन पे आया और यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसको कुछ इस तरह से समझ, मैं इसको कुछ ऐसे सेलेक्ट करूँगा, एंड यहाँ पर होम टैब में आकर के ऑल बॉर्डर, और यहाँ पर मैं इसको इस तरह सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से थिक बॉर्डर दे देता हूँ इस पर। ये थिक बॉर्डर दे दिया मैंने कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर मैं इसको इस तरह से स्क्रॉल अप डाउन कर रहा हूँ तो ये ये, ये ऊपर का हिस्सा है ना, ये फ्रीज कर दिया है मैंने। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये छत्तीस महीने के लिए हमने लोन लिया है नौ परसेंट के रेट पर, वो कुछ इस, इस तरह से है, आप देख सकते हो आराम से। चौदह हज़ार चार सौ उन्यासी दशमलव जीरो चार इसका ब्याज बना है, Interest बना है। ये इस तरह से ये जो बैंक से लोन लेते हैं वो उसका कैलकुलेशन इस तरह से होता है। तो दोस्तों इसके बाद हम सीखेंगे यहाँ पर PV function का यूज करना, यानी कि यदि हम पच्चीस सौ रुपये की EMI नौ परसेंट के रेट पर चौबीस महीने तक अगर हम भरें तो टोटल हमें लोन कितने का लेना पड़ेगा। तो सिंपल उसके लिए हम प्रिंसिपल निकालेंगे। प्रिंसिपल निकालने के लिए हम बराबर लगाएंगे, पीवी टाइप करेंगे, टैब प्रेस किया और छोटा सा फंक्शन है यहाँ पर रेट दे देना है, डिवाइड ट्वेल्व और कॉमा एंड यहाँ पर हम एन पर, ये एन पर हो गया, कॉमा लगाएंगे एंड यहाँ पर PMT का मतलब EMI, इसको हम माइनस में टाइप करेंगे इस तरह से, ब्रैकेट क्लोज इंटर। तो ये आप देख सकते हैं चौवन हज़ार सात सौ बाईस दशमलव आठ सात ये इसका प्रिंसिपल अमाउंट हो गया है और इसका जो EMI वो इतने का आएगा। और ये इस तरह से हम मतलब प्रिंसिपल निकालने के लिए हम PV function का यूज कैसे करते हैं ये आपको समझ में आया होगा। तो अब यहाँ पर हम कंट्रोल और एफ टू प्रेस करेंगे। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा कि हम जब लोन लेते हैं बैंक से तो उसका हम कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।